Hey guys, welcome to my channel Honey life and style and myself Honey. और फ्रेंड, आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, फुल डिटेल बताने जा रही हूँ ये skinscrubber का, जिसका हाईली डिमांड आ रहा है कि इसे कैसे यूज़ किया जाता है, इससे क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और ये हम कब करें, घर पे किस तरीके से करें। ये जो मैं skinscrubber यूज़ कर रही हूँ वो है Agaro ब्रांड का, जो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक शेयर कर दिया है, तो आप चेक कर सकते हो। तो इसे कैसे यूज़ करना है चलिए बताती हूँ।
तो सबसे पहले हमें यूज़ करना है क्लिनजर। तो पूरे फेस पे आपने क्लिनजर को अप्लाई कर लेना है। तो इस तरीके से कॉटन की हेल्प से पूरे फेस पे क्लिनजर अप्लाई कर लीजिए। तो ये Agaro skin scrubber के बारे में मैं बता दूं तो ये देख सकते हैं इस टाइप का होता है। इसमें टू सिलिकॉन कवर भी दिए होते हैं जो इस टाइप का होता है। इसे आप मैनुअली लगाकर भी कर सकते हो क्लीन अपने फेस को। इसमें स्टेनलेस स्टील स्पैचुला होते हैं, फोर एडजस्टेबल मोड है, cleansing, lifting, ion plus, ion minus, सारे अलग-अलग वर्क करते हैं, वो मैं आपको बताऊंगी। फर्स्ट टाइम टू आवर के लिए आप इसे चार्ज कर लो। इसमें चार्जर भी दिए होते हैं, आप देख सकते हो। वन ईयर वारंटी दिए गए हैं, देख सकते हो आप। और इसमें ट्वेंटी फोर थाउजेंड के हाई फ्रिक्वेंसी वाइब्रेशन है। तो फेस पे क्लिनजर अप्लाई करने के बाद हम क्लिनजिंग मोड को स्टार्ट कर लेंगे और फिर स्टार्ट करेंगे क्लिनजिंग करना। आप चाहो तो सिलिकॉन कवर भी यूज कर सकते हो। तो इसमें ट्वेंटी फोर थाउजेंड के हाई फ्रिक्वेंसी वाइब्रेशन होती है, जिससे आपके स्किन के पोर्स मिनिमाइज होते हैं। आपके अगर in large pores हैं तो वो मिनिमाइज हो जाएंगे। डेड सेल को ये इजीली रिमूव कर देता है और आपके स्किन को काफ़ी ज़्यादा ग्लो और फ्लोलेस बना देता है। आपके फेस के इम्प्योरिटीज़ को रिमूव करता है और डीप क्लीन करता है आपके स्किन को। क्लिनजिंग के बाद steam लेना है। आप पाँच मिनट का steam ले लो। steam लेने के बाद हम अप्लाई करें टोनर कि हमारी स्किन अच्छे तरीके से हाइड्रेट हो जाए। उसके बाद हम यूज़ करने जा रहे हैं ion plus mode. Ion plus mode को ऑन कर लें और जितने भी वाइट हेड Blackhead हैं उसे ये अच्छे तरीके से रिमूव कर देगा। साथ में इसमें वाइब्रेशन भी होती है और ये आपके वाइट हेड और Blackhead को ईजिली रिमूव कर देता है, डेड सेल को ईजिली रिमूव कर देगा। तो अगर आपने नोज रिंग डाल रखा है तो उसे अवॉइड करें या फिर बहुत ही आराम से करें। अपने नोज रिंग को याद रखें कि नोज रिंग आपने डाल रखा है तो अच्छे से करें वहाँ पे। तो अब स्पैचुला को क्लीन कर लें, जितने भी वाइट हेड Blackhead है वो हटाकर। और अब हम यूज़ करेंगे सिरम। तो पूरे फेस पे सिरम यूज़ कर लीजिए। अब यूज़ करेंगे लिफ्टिंग मोड और लिफ्टिंग मोड पे जाकर हम अपने फेस को अपलिफ्ट करेंगे। अपलिफ्ट डायरेक्शन में हमें करना है कि हमारे फेस पे फाइन लाइन, रिंकल्स जैसे चीज़ जल्दी ना आए और हमारे स्किन इम्प्रूव हो। तो इस तरीके से अपवर्ड डायरेक्शन में हमें अपने फेस को अपलिफ्ट करना है। जितने भी मोड दिए हुए हैं फाइव मिनट के लिए यूज़ करना है और वीक में टू टाइम आप कर सकते हो। अब आयन मोड स्टार्ट करेंगे और इससे भी फाइव मिनट का मसाज देंगे, जिसकी वजह से आपके जो in large pores हैं वो मिनिमाइज होंगे, डेड सेल रिमूव होंगे। तो काफ़ी अच्छा ये प्रोडक्ट है, आपने ज़रूर ट्राई करना चाहिए और घर पे आप इसे ट्राई कर सकते हो, घर पे यूज़ कर सकते हो, तो इजी टू यूज़ भी हो जाएगा और घर पे आप एक मसाज ले सकते हो जिससे आपके डेड स्किन रिमूव होंगे, साथ में ग्लो आपके फेस पे काफ़ी ज़्यादा आएगा। तो ये दाग धब्बे को मिनिमाइज़ करता है, फाइन लाइन रिंकल्स को मिनिमाइज़ करता है, साथ में आपके जितने भी वाइट हेड और Blackhead है इसको बहुत ही अच्छे तरीके से रिमूव कर देता है। तो ये बहुत ही यूज़फुल है।
तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और भी आपकी ब्यूटी से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे DM कीजिए या फिर कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल है तो मुझे Subscribe करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। So till then bye bye.